एक और जहां हरियाणा प्रदेश के स्कूलों में बड़ी संख्या में छात्र छात्राओं के कोरोना पॉजिटिव आने पर शासन और प्रशासन चिंतित नजर आ रहा है, वहीं सरकारी स्कूल में ऐसी लापरवाही सामने आई है जो कई बच्चों के लिए जोखिम भरा हो सकता है। दरअसल प्रदेश के अलग अलग स्थानों पर स्कूलों में बड़ी संख्या में बच्चों के कोरोना संक्रमण के मामले सामने आने के बाद अब स्कूलों में कोरोना टेस्टिंग बड़े पैमाने पर शुरू की गई है। रतिया के कन्या वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय में स्वास्थ्य विभाग की एक टीम छात्रों के सैंपल लेने पहुंची। यहां लापरवाही का ऐसा मामला सामने आया जिसे देखकर स्कूल संचालकों के दावों की पोल खुल गई। स्कूल प्रशासन लगातार कोविड प्रोटोकॉल को सख्ती से लागू करने की बात करता आ रहा है, मगर जो दृश्य सामने आया उसे देख इन दावों की हकीकत सामने आ गई। दरअसल जब स्वास्थ्य विभाग की टीम स्कूल में पहुंची तो स्कूल प्रशासन द्वारा छात्राओं को एक एक करके भेजने की बजाय एक जगह एकत्र करवा दिया गया, जहां विभाग के अधिकारी सैंपल ले रहे थे। बड़ी संख्या में छात्राएं हुजूम के रूप में एक दूसरे से सटकर खड़ी नजर आई। यहां तक कि कुछ छात्राओं ने मास्क भी नहीं लगाया हुआ था। दो विभागों के अधिकारियों की मौजूदगी में जिस प्रकार से कोविड प्रोटोकॉल का उल्लंघन हुआ, उसे देखकर लगता है कि लापरवाही कितनी भारी पड़ सकती है, वो भी ऐसे समय में जब कोरोना के केस लगातार बढ़ रहे हों। हालांकि कैमरा को देखकर कुछ स्कूल अध्यापकों द्वारा बाद में छात्राओं को लाइन में एक दूरी पर खड़ा किया गया और सैंपलिंग करवाई गई।
एक्चुअली क्या स्कूल में जो बच्चे आ रहे हैं तो एक टीचर्स आ रहे हैं तो इनके दो हमने तीन टीम बनाई है ताकि स्कूल की टीचर्स की सैम्पलिंग हो जाए और सैम्पलिंग होने के बाद जो पॉजिटिव उसको आइसोलेट कर ताकि बच्चों में वो संक्रमण संक्रमण बच्चों में फैलेगा। बच्चे एक्चुअली क्या था टीनेजर होते हैं, सारे घुल मिल के खेलते होते हैं, संक्रमण फैलने ज़्यादा खतरा होता है ताकि बच्चों में ना फैल सके, इसलिए उनको पहले टीचर्स का करके अगर कोई बच्चा ऐसा सिम्टोमेटिक लगे तो बच्चे का भी सैंपल ले ले।
देखो, अभी अभी स्कूल खुलने खुलने के निर्देश प्राप्त हुए थे और बच्चे आने शुरू हो गए हैं। पहले ऑन क्लासेस के ज़रिए जो है ना हम बच्चों को पढ़ा रहे थे और सरकार के जैसे निर्देश प्राप्त हुए, आदेश प्राप्त हुए तो बच्चों ने स्कूल में आना शुरू कर दिया है और बच्चे लगभग लगभग स्कूल में नौ से बारह तक के जो बच्चे स्कूलों में आना शुरू हो गए हैं। हमारे पास भी यहाँ तादाद बच्चों की अच्छी है और अभी जैसे बच्चे स्कूल में आने शुरू हुए हैं तो कई जगह पे देखा गया है कि आज ये जो महामारी फैली हुई है कोरोना की, तो इससे संबंधित एहतियात बरतने की बात थी, तो हम प्रोटोकॉल के तहत जो है ना बच्चों को बैठा रहे हैं और प्रोटोकॉल के तहत ही उनके निर्देशों का पालन कर रहे हैं।